तो जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया कि फिलिप्स के ट्रिमर की सबसे अच्छी बात होती है इनकी डियूरीबिल्टी और यही वज़े है कि आपको इसमें मिलती है टू इयर की वारंटी साथी साथ वन इयर की एडिशनल वारंटी अगर आप इनकी वेबसाइट पर जाकर इसको रेजिस्टर करते हैं तो तो आज हम बात कर रहे हैं फिलिप्स के ट्रिमर क्यूटी 4011-15 जो है सीरीज 3000 से कुछ इस तरह की पैकेजिंग में आपको यह मिलेगा इसमें होगा ट्रिमर, कारजिंग एड़ॉप्टर, अटैचेबल कॉम, क्लीनिंग ब्रश, पाउच, एंड यूजर मैनुवल्स मैंने इस ट्रिमर को परचेस किया था 2019 जैनवरी में अमेजन से, तो अल्मॉस डाही साल हो चुके हैं इसे यूजर करते हुए और अभी तक मैंने किसी भी तरह की कोई भी प्रॉब्लम नहीं फेस की है इसमें तो सबसे पहले हम बात करेंगे उस चीज की जो सबसे पहले नोट करेंगे आप इस ट्रिमर में और वो है इसका डिजाइन यह ट्रिमर डाउन साइट से स्लिम है कमपैरिटिवली इसके हैड के नीचे से जैस जैसे आप उपर की तरफ मूव करेंगे इसकी चोड़ाई बढ़ती जाती है जिस वज़े से यह बहुत ही हैंडी और कमपर्टेबल बन जाता है होल्ड करने में जो कि इसे बहुत अच्छी ग्रिप प्रोवाइट करता है और इस वज़े से इसको यूज करते टाइम हाथ से गिरने की प्रोविबिलिटी कम हो जाती है साथी साथी हैड की तरफ से थोड़ा सा बैंड है जिस वज़े से इसे यूज करना और जादा कमपर्टेबल हो जाता है इसके डिजाइन की वज़े से बात करूँ अगर इसके बिल्ड क्वालिटी की तो काफी प्रीमियम क्वालिटी का प्लास्टिक इसमें यूज किया गया है जो की आता है मैट फिनिस के शाथ फ्रंट और बैक साइड में और साइड में आपको मिलेगी ग्लॉसी फिनिश कुछ इस तरह की फ्रंट में टॉप पर लिखा हुआ है ओपन यानि कि यहां से कुछ इस तरीके से इसकी ब्लेट को ओपन कर सकते हैं और कुछ इस तरीके से इसकी ब्लेट को आप दुबारा आटैच कर सकते हैं बहुत ही इजी है से डी अटैच और अटैच करना थोड़ा नीचे आप देखें लेंथ सेटिंग इस टाइम पर सेट है 20 लेंथ सेटिंग एविलेबल है इसमें 0.5 mm से लेके 10 mm तक 0.5 के प्रिसीजन के साथ यानि की 0.5 के डिफ्रेंस से आप लेंथ को बढ़ा या फिर घटा सकते हैं तो आप अपनी रिक्वायर्मेंट के एकॉर्डिंगली इसको सेट कर सक में है बक्राइल के थोड़ों से और नीचे आपको मिलेगा इसका पावर ऑना उफ इसका अकरने संपड़का और आपको करने एक लिए उप्र की तरफ मूप करना है और आप करने के लिए Julian ईसने सके कि अचा है घर जब आप इसे चार्ज करेंगे तो यह green color में blink करेगा कुछ इस तरीके से यानि कि अभी यह चार्ज हो रहा है और जब इसकी बैटरी फुल चार्ज हो जाएगी तो यह blink करना बंद कर देगा इस टाइम पर यह continuous glow कर रहा है यानि कि इसका मतलब फुल चार्ज हो चुका है इसे charging port जो कि कुछ इस तरह का दिखता है क्योंकि यह cold and codeless timer है तो आप इसे charging करते करते भी use कर सकते हैं जैसा कि मैं आपको पहले ही बताया charger इसके साथ आपको available हो जाएगा जिसकी length है 2 meter के आसपास जो कि enough है मेरे accordingly बात करें अगर इसके blades की इसमें नीचे का जो blade है वो stainless steel का है य titanium coated है titanium की coating की वज़े से यह जली wear out नहीं होता है और लंबे समय तक long last करता है यह sharp रहता है साथी साथ इसकी blades की जो tip है वो rounded है जिसकी वज़े से skin से contact जो है वो काफे smooth रहता है और किसी भी तरह की irritation को यह prevent करेगा क्योंकि blades detachable है तो आप इसे पानी में wash कर सकते हैं बर ध्यान रहे primer waterproof नहीं है और इसी के साथ आपको यह attachable comb मिलेगा plastic quality comb की कोई खास अच्छी नहीं है तो थोड़ा समाल कर आपको इसे use करना पड़ेगा वरना यह तूट भी सकता है primer के head पर आपको एक slot मिलेगा comb को insert करने के लिए और जब length को बढ़ाएंगे या फिर घटाएंगे तो यह कुछ इस तरीके से move करेगा up and down position में इसका price 2000 rupees के आसपास है अगर आप इसी price range में कोई दूसरे brand के timer देखना चाहते हैं तो आप realme का beard timer plus check out कर सकते हैं इस video में इस से related सारी information आपको मिल जाएगी और अगर आपका budget 1000 rupees के आसपास है तो आप यह video देख सकते हैं इसमें next video में तब तक के लिए की लुकिंग गुड़